Hello everyone, welcome to Jurisedge Academy, this is the founder of Jurisedge. चलिए आज के Legal Talk शुरू करते हैं। पहले Legal Talk में हम लोग बात करेंगे advocate association of Bangalore, basically chief justice of Karnataka high court को लेटर लिखे हैं कि एडवोकेट के परिस्थिति खराब होते जा रहे हैं कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के चलते और उन लोगों को फिनेंशियल असिस्टेंस चाहिए। कुछ दिन पहले advocate association of Bangalore basically पाँच हज़ार से सात हज़ार रुपये Advocates को जो फिनेंशियली वीक है उन लोगों को दिए गए हैं, सपोर्ट किए हैं, बट और भी फिनेंशियल असिस्टेंस चाहिए in the coming weeks and months. Now second legal talk में हम लोग बात करेंगे एडवोकेट वेलफेयर ग्रुप अभी यूनियन लॉ मिनिस्टर को भी लिखे हैं रिगार्डिंग the एक टेम्पररी स्कीम लाने के लिए कि जहां पर लॉयर्स के चैम्बर्स, लॉयर के ऑफिस जो है उसके रेंट वेव ऑफ किया जाए कुछ टेम्पोरली कुछ दिनों के लिए, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन के चलते कोई लॉयर के चैम्बर और ऑफिस यूज़ नहीं कर पा रहे हैं और उसके साथ साथ कुछ फिनेंशियल एड भी मिले Advocates को तो वो भी बहुत अच्छा होगा। थर्ड Legal Talk में हम लोग बात करेंगे बेसिकली पांच law student Allahabad high court approach किए हैं और इलाहाबाद हाई कोर्ट में बेसिकली ये फाइल किए हैं कि अभी कोर्ट में जो लीगल साइज के पेपर होते हैं उसके जगह में ए फोर साइज के पेपर यूज किया जाए और उसके बोथ साइड प्रिंट किया जाए। क्यों? उसके रीजन पिटीशन में यही दिखाया गया है कि आ, पहली बात अगर दोनों साइड प्रिंट करके यूज किया जाएगा तो उसमें पेपर बहुत कम यूज होंगे, तो वो basically that is good for the preserving the environment. और सेकंड रीजन ये है कि कॉस्ट भी बहुत सेव होंगे, क्योंकि uh, जो लीगल पेपर के कॉस्ट है वो साढ़े तीन सौ रुपये आते हैं और ए फोर साइज के कॉस्ट आते हैं दो सौ अस्सी और ढाई सौ के आसपास। सो that's why ये कॉस्ट सेविंग भी होंगे। उसके साथ साथ वो पिटिशन में ये भी बोला गया कि लीगल पेपर जो यूएसए यूके में यूज़ किया जाता था अभी वो भी यूज़ नहीं किया जाता है, अभी तो ए फोर साइज पेपर उस बाहर के कोर्ट में भी यूज़ होते हैं, तो that's why Indian court should adopt this also. Now fourth legal talk में हम लोग बात करेंगे दिल्ली हाई कोर्ट एक tenant के पिटीशन को डिसमिस करते हुए बोले हैं कि आपके जो रेंट है वो वेव ऑफ हम लोग नहीं कर सकते, अगर कोई वेव ऑफ कर सकता है वो लैंडलॉर्ड ही कर सकता है, और ये चैरिटी हम लोग नहीं कर सकते हैं by doing injustice to another party, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्चुअल है। में लैंडलॉर्ड जब तक आपका रेंट वेव ऑफ नहीं करता है हम लोग इसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं। फिफ्थ Legal Talk में हम लोग बात करेंगे दिल्ली के labour minister basically NLU Delhi को डायरेक्ट किए हैं कि जो सफाई कर्मचारी को दिसंबर में टर्मिनेट कर दिया गया था बिना नोटिस के, उन लोगों को दोबारा बुलाया जाए, काम दिया जाए और जो नया हाउस कीपिंग सर्विसेज के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया था आरएम ग्रुप के साथ उसको टर्मिनेट कर दिया जाए। स्टूडेंट भी इस चीज़ को लेके बहुत वोकल थे, प्रोटेस्ट भी किए थे। अभी दिल्ली के लेबर मिनिस्टर ये डायरेक्शन दिए न्यू दिल्ली को। Now sixth legal talk में हम लोग बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटका हाई कोर्ट के जो ऑर्डर थे उसको अपहेल्ड किया है, जो मई 27 को कर्नाटका हाई कोर्ट ऑर्डर दिए थे। बेसिकली जो कर्नाटका गवर्नमेंट 25 जून को क्लास 10 के स्टेट बोर्ड एग्जाम कंडक्ट करने के लिए ऑर्डर दिए थे और इसके चलते पिटीशन फाइल किया गया था कर्नाटका हाई कोर्ट में, तो वो petition basically Karnataka high court dismiss कर दिया है। उसके बाद दोबारा सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ये बोले कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट एकेडमिक मैटर में इंटरफियर नहीं करेंगे। और दूसरी बात है कि यहाँ पर ऑप्शन दिए जा रहे हैं, option in the sense 25 June is not the fix date, दो महीने बाद भी स्टूडेंट एग्जाम दे सकते हैं who can not appear right now for the exam. Okay, so that's a very good thing, and that's why Supreme Court basically upheld the Karnataka High Court order and dismissed the petition side by side. Now, seventh legal talk में हम लोग बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने तेलंगाना हाई कोर्ट के भी ऑर्डर को अपहेल्ड किया है। यहाँ पर पॉक्सो एक्ट के अंदर बेसिकली तेलंगाना हाई कोर्ट एक ऑफेंडर के डेथ पेनल्टी को रिड्यूस करते हुए लाइफ टर्म इम्प्रिजनमेंट दिए थे और बेसिकली ट्रायल कोर्ट पहले इसके डेथ पेनल्टी अपहेल्ड किया था और हाई कोर्ट में चैलेंज करने के बाद तेलंगाना हाई कोर्ट उसको डेथ पेनल्टी को लाइफ टर्म इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर दिया गया था। और इसके बाद फिर बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में जब केस आया तो ये बोला गया कि इसको फिर डेथ पेनल्टी में चेंज किया जाए। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर बोले हैं कि life term imprisonment is already harsh punishment, तो इसको दोबारा चेंज करना is not needed and it's already a signal to the society के someone has committed a grave crime and he is or she is serving the punishment for that. Supreme Court ने सेंट्रल गवर्नमेंट को डायरेक्शन दिया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कोई डायरेक्शन लेके आए कि जो हेल्थ वर्कर्स और जो doctors direct in contact with the COVID nineteen patient के साथ आ रहे हैं उन लोगों के लिए सेपरेट एक रेसिडेंशियल फैसिलिटी के लिए बंदोबस्त करें और आ, कोई भी अगर स्टेट गवर्नमेंट या स्टेट ऑफिशियल्स इस पर्टिकुलर डायरेक्शन को ना माने तो उन लोगों को पनिश किया जाएगा अंडर डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005। Now ninth legal talk में हम लोग बात करेंगे, कुछ दिन पहले आप लोगों को मैं बोला था कि दिल्ली के जो कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस में सातों को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रूम बैठने वाले थे और सुप्रीम कोर्ट को नोटिफाई किया था। तो इसके चलते दिल्ली गवर्नमेंट ने 6 करोड़ रुपए लिए सैंक्शन किए हैं। इसके चलते कि दिल्ली के जो सातों कोर्ट कॉम्प्लेक्स के जो इंटरनेट स्पीड है उसको अपग्रेड किया जाए as we are approaching for the digitization of the total uh, courtroom procedure. These are the things we are going to see more from the government and also the legal system. So these are the legal talk that we have for today. If you like the video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe our channel because we come up with legal talk every day.